ना में नजर ना लग जाए वैडिंग सॉंग ऑफ द इयर बोला गया इस गाने को और एक्चुली वैडिंग सॉंग ऑफ द इयर है थोड़ा सा क्लियर कर दू डांस वाला सॉंग नहीं है बट जब धुलन की एंट्री होती है धुला धुलन का डांस होता है तो उस जगह पर य समाफ में पीट पर बजने वाला है अगर गाने की जान मनीशा राणि एक्चुल में आगर गाने में कोई जान डाल रहा तो मना रहीं है क्योंकि बिलकुल अपने Benak Haben है वो जैसे कि हमने बिग बॉस पर देखा था मुझे लग रहा है मुझे ऐसा लगता है कि उनको शादी का त्यार होने का ट्रेडिशनल ऐसे शादी हो गरने का कासी ज़्यादा शौंक और गाने कि में जिस हिसाब से कमफटेबल है ऐसा लग रहा है वो अपने जोन में है बहुत ही बहतरीन तरीक्ये से फिल्माया गया गाना चलो सोड़ा देख लेते हैं इसकी डिटेल्स में सिंगर एंड म्यूजिक पायल देव डीसेंट गाया है मुझे बहुत ज़्याद अच्छी आवाज नहीं लगी पर हाँ इस डीसेंट सौंग शादियों में बज़ेगा शायद बज़ेगा तो काफी अच्छा लगेगा लिरिक्स यंग बीर बहुत ही बढ़िया सिंपल अच्छी कोरियोग्राफी है मनीशा रहे है कोई ओवर तो टॉब नहीं है तो वो चीज एक और अच्छी है आठ डिरेक्टर अच्छे सैट हैं वेडिंग वाली लोग का रही है वेडिंग वाली वाईब आ रही है सेट से اड़िट अच्छा किया गया विडियो को एंड देन मनीश हारानी की टीम से है काजल महरोल हैर एंड मेक अब बो tastes निक्की एंड नियने तो ये है पूरी टीम गाने की काफी अच्छा गाना ने music काफी अच्छा मूँपे चऽड़ने वाला है सिरफ वाइस सोड़ी उपर नीची है बड़ मनीश अरानी के लिए हम इतना तो कॉंप्रमाइज करी सकते हैं कल एक गाना आया था टोनी ककड के साथ आज एक और गाना आ गया धड़ा धड़ काम करती जा रही है जो कि एक बहुत अच्छी बात है अगर एक चीज से हमें फेम मिला है बिग बहुत से तो इसका भरपूर यूज हमें करना चाहिए मुझे लगता है एक और गाना इनका त्यार है नेहा ककड और टोनी ककड के साथ जल्दी देखने को मिल जाएगा गाना मुझे परसनली बहुत अच्छा लगा नहीं देखा तो जाके देख लो मैंने लिंक डाल दिया देख लिया तो कमेंटर में बताओ कैसा लगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी अच्छी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता है